लॉक्डाउन के दौरा ने देखने को मिला है कि बहुत बड़ी तादात में गोमाता, भूकी, प्याशी और अन्न पसुपक्षी भी जो है जल और भूक के कारण चैचे है ला रहा है तो फरिशानी का सामना तो वो कर रहे हैं और जगे जगे इसकी कोई कहीं कोई बहुस्ता इसके लिए इस तरह की कुंड बनाए गए हैं जिसमें दाई भी पानी पी सकती है और पसुपक्षी भी पानी पी सकते हैं और इसलिए गोशेवा कुंड की नाम से हमने इनको संचलित किया है अगर कहीं आवशक्ता पड़े तो हम उनको प्लब्द भी करा सकते हैं बस सर्त एक ही रही थी कि उसमें पानी भरना नीमित रूप से उसको देखना जिससे आने वाले पसुपक्षी पानी का शेवन कर सके और अपने जीवन को संचलित कर सके इसके लिए खेंद्र बनाये हैं मैं उम्वीद करता हूं कि भोपाल सहरवासियों को आफशक्त पड़े हम पी पूर्टी करेंगे और जिन जिन के लोगों को इसका प्रभारी बनाया है उनसे भी आग रहे कि वह इस बात का ध्यान रखे हर कुंड में पानी परियाद रहे जिससे गोमाता को पानी मिल सके अन्य पसुपक्षियों को भी पानी मिल सके और सब लोग इस गर्मी में अपने पानी की जो है कमी को फूर्टी कर सके और नागरिकों से भी आग रहे गोमाता का और अन्य पसुपक्षियों का भी इस बीचने ज्यान रहे